नमस्ते स्वागत आपका स्टेडी लाप्स पे आज की जो भी गतिविधी है वो भी रियल लाइफ पे बेस्ड है कि हम प्रेशर का इस्तमाल असली जिंदगी में कहां पर करते हैं इससे पहले हमने कोकोनेट स्क्रापर यानि नारियल के जब लड्डू बना रहे थे तब भी देखा था और प्रेशर का एक रियल लाइफ अप्लिकेशन आपने यह देखा होगा जब आप बाल कटाने जाओ या पेडो पॉधो में पानी डालने के लिए इस तरीके की टूल का एक इस्तमाल करते हैं पानी छड़कने के लिए लेकिन मेरे पास एक दूसरी चीज है यह क क्या करेंगे हम इसको यह मेरे बॉटल में पानी लिया हुआ है इसको इसमें रख देंगे और इसको बंद कर देंगे तो अभी मैं क्या करता हूँ, अभी इसमें देखना, कि मैं पानी फेकोंगे तो यह कितने फोर्स से निकल रहा है, कैसे निकल रहा है, इस पे थोड़ा से ध्यान देना, कुछ भी नहीं हो रहा है, कुछ भी नहीं हो रहा है, है ना, बहुत बूंद बूंद पानी निकल रहा ह अच्छा मैं इसको थोड़ा सा खोल दू, तब देखते हैं, अभी भी कुछ नहीं हो रहा है, अब मैं क्या करता हूँ, अब मैं इसको थोड़ा सा ये जो rod, एक extra rod दी हुई है, ये जो बीच में हमने एक मोटी की rod देखी थी, इससे मैं इसको pump करता हूँ, मैं इसके अंदर हाँ आप देखेंगे, तो बुल हब्उले इसके अंदर जा रहे हैं, इसके अंदर bubbles जा रहे हैं, और इसके अंदर में क्या कर रहा हूँ, compress कर रहा हूँ ए er को, compressed air यानि कि high प्रेशर का एयर मैं इसके अंदर भर रहा हूँ यह जो एरिया है यह जगा है वॉल्यू में इसके अंदर अब हवा हाई प्रेशर पे हो चुकी है बाहर की जो हवा है उसका प्रेशर कम है और यहां का प्रेशर जादा हो गया है जहां तक भी यह भर सकता है मैं इसको भर देत और अब देखिएगा कि अब इससे पानी कैसे निकलता है और कहां तक जाता है अब आपको दिख रहा होगा कि ये पानी कहां तक जा रहा है और कहां तक इसकी रेंज आ गई है तो प्रेशर के उपर है कि अगर मैं इसमें प्रेशर कम भरूँगा तो कम दूरी तक गिरेगा औ तो और भर दूँगा तो और दूरी तक भरेगा, तो मैं जब खेती करते हैं या जब गार्डिनिंग करते हैं तब इस तरीके के pump का हम इस्तिमाल करते हैं, ताकि कुछ पौधे ऐसे होंगे जिनमें हमें फोर्स के साथ अपने जो दवाई है या पानी है उसको छड़कना होग कुछ पेड़ ऐसे होंगे जिनमें हमें बहुत सौफ्टली उसमें पानी या दवाई का छड़काव करना होगा तो यह उसमें हमें रेंज देता है कि अगर हम कम प्रेशर भरेंगे तो बहुत हलके हलके से पानी उस पे ड्रॉप भाई ड्रॉप भी गिर सकता है, लाइट श अगर बहुत है तो अलग अलग प्रेशर पर हम उसको छेड़क सके हैं प्लांट्स के अकॉर्डिंग पेड़ पॉधो के सेंसिटिविटी के अकॉर्डिंग की वह कैसे हैं अब मैं इसका ढकन खोलता हूं तो आप देखेगा कि इसके अंदर जो प्रेशर हवा का भरा हुआ वह कैसा आवाज करता है तो जैसे हम पेड़सी की बॉटल खोलते हैं वैसी ही आवाज इसमें भी आती है क्योंकि अभी जैसे हलकी होगी तो आप देखेगा कि फिर से पानी नहीं निकल रहा है थोड़ा सा मैंने प्रेशर भरा तो हलका सा पानी निकल रहा है तो यह एक रि उर्भाज करते है तो यह एक रिखेगा कि रवंगा कि बुटल खो यह एक रिंगत है।